Hello everyone and welcome to Instant Biology by Dr. Neelabh. जैसा कि आपको जानकारी होगी कि हम जैसे जैसे कोई भी जॉब अपॉर्चुनिटी निकलती है, चाहे लाइफ साइंस की फील्ड में या रिलेटेड फील्ड्स में, तो उसके बारे में हम आपको रेगुलरली अपडेट करते रहते हैं। आज एक बहुत ही ज़बरदस्त अपॉर्चुनिटी आई हुई है और ये अपॉर्चुनिटी आपकी परमानेंट पोजीशंस के फॉर्म में आई हुई है। CSIR के इंस्टीट्यूट NBRI में, नेशनल बॉटनिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट, और यहाँ पे कुल मिलाकर के 20 पोजीशंस आई हुई हैं, परमानेंट गवर्नमेंट पोजीशंस हैं। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं और आपकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पे मैच कर रहा है तो आपको ज़रूर अप्लाई करना चाहिए। इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, थोड़ा सा लंबा हो सकता है क्योंकि इसमें मैं सारी चीज़ें बताने वाला हूँ कि आपको किस तरीके से अप्लाई करना है, क्या चीज़ें करनी है, वो सारी चीज़ें यहाँ पे डिस्कशन होगा। तो थोड़ा थोड़ा सा लंबा हो सकता है, लेकिन सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक हम्बल रिक्वेस्ट है कि अगर आपको चैनल पे दिया जाने वाला कंटेंट पसंद आता है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा और चैनल को ज़रूर subscribe कर दीजिएगा। आपका सब्सक्रिप्शन ही हमारा मोटिवेशन है और हम मोटिवेटेड होकर के लिए आपके लिए और बेहतर कंटेंट हर बार लेकर के आना चाहते हैं। तो इस समय मैं NBRI के वेबसाइट पे हूँ, देख सकते हैं आप, और यहाँ पे देखिए एक स्क्रॉल करता हुआ एक नोटिस जा रहा है, advertisement for the recruitment to the post of technical and support staff. जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आप एक नए पेज के ऊपर रिडायरेक्ट हो जाएंगे और ये वो पेज है। तो आप देख सकते हैं ऊपर CSIR NBRI का लोगो लगा हुआ है और ये एडवर्टीज़मेंट नंबर ज़रूर ध्यान से देखिए, एडवर्टीज़मेंट नंबर 02/2024 है। तो यहाँ पे अप्लाई करने से पहले मैं आपसे ज़रूर कहूँगा कि आप पहले एडवर्टीज़मेंट की डिटेल्स पढ़ लीजिए। ऑनलाइन अप्लाई करने की जो डेट है वो 23 अक्टूबर से शुरू हुई है, यानी कि कल से ये प्रोसेस शुरू हुआ है 10 बजे सुबह से, और ये 21 नवंबर तक रहेगा। तो अभी भी अच्छा खासा टाइम है, आप आराम से अप्लाई कर सकते हैं। How to apply में यहाँ पे रजिस्टर करना है, उसके बाद रजिस्टर करने के बाद आप एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं। एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने के बाद आपको रिक्विजिट फ़ीस पे करनी है, उसके बाद आपको आ, अपना प्रिंट आउट निकाल करके अपने पास संभाल करके रखना है। कोई भी आपको जो हार्ड कॉपी वगैरह है वो NBRI भेजने की आवश्यकता यहाँ पे नहीं है। तो आप देखते हैं, अगर आप एडवर्टीज़मेंट पे क्लिक करेंगे तो आपको सारी डिटेल्स दिख जाएंगी। तो मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है एडवर्टीज़मेंट, तो जल्दी से एक एक चीज़ इसकी देखते हुए चलते हैं। सबसे पहले तो हमेशा की तरह यहाँ पे क्रॉस चेक करिए कि एडवर्टीज़मेंट नंबर सेम है कि नहीं। तो एडवर्टीज़मेंट नंबर 2/2024 है। अब यहाँ पे टेक्निकल एंड सपोर्ट स्टाफ की पोजीशन आई हुई है और ये परमानेंट पोजीशंस हैं, याद रखिएगा। जो फॉर्म फिलिंग का जो स्टार्ट डेट है, सबसे पहले रजिस्ट्रेशन की जो स्टार्ट डेट है वो 23/10/2024 यानी कि 23 अक्टूबर को सुबह 10 बजे से चालू हुई है और 21 नवंबर को शाम 6 बजे ये क्लोज़ हो जाएगी। यहाँ पे आपको कोई भी हार्ड कॉपी एप्लीकेशन की भेजने की ज़रूरत नहीं है ऑफिस में, तो ये बात यहाँ पर मेंशन की गई है। तो hard copy of application shall not be sent to the office. अब यहाँ पे देखते हैं कि कौन कौन सी पोजीशंस हैं और जो है कि आपको किस तरीके से आपको यहाँ पे क्या पे बैंड या के क्या पे मैट्रिक्स वगैरह यहाँ पे दिया जाएगा उसको देख लेते हैं। सबसे पहले तो जो पोजीशन है Technical Assistant की, यहाँ पे टोटल मिला करके सेवन पोजीशंस हैं और इनका जो रिजर्वेशन का क्राइटेरिया यहाँ पे दिया हुआ है, अनरिजर्व में तीन, ओबीसी में एक, एससी में एक, एसटी में एक और ईडब्ल्यूएस में एक पोजीशन आ रही है। पे बैंड जो फॉलो किया जाएगा वो पैंतीस हज़ार चार सौ से एक लाख बारह हज़ार चार सौ है और टोटल इमोल्यूमेंट्स अप्रॉक्सीमेटली जो आएंगे वो सत्तर हज़ार आठ सौ नब्बे रुपये आएंगे। अट्ठाईस साल की अपर एज लिमिट है यहाँ पे, पे लेवल सिक्स फॉलो किया जाएगा। Technician की बात करें तो टोटल मिलाकर के थर्टीन पोस्ट हैं, अनरिजर्व्ड की चार, एससी की तीन, ओबीसी की चार और ईडब्ल्यूएस की दो पोजीशन है। और यहाँ पे पे लेवल जो है वो टू फॉलो किया जाएगा, उन्नीस हज़ार नौ सौ से तिरसठ हज़ार दो सौ, अड़तीस हज़ार आठ सौ चालीस रुपये आपके इमोल्यूमेंट्स होंगे टोटल अप्रॉक्सीमेटली। अट्ठाईस साल अपर एज लिमिट है यहाँ पर भी। अब ये तो आपको पूरा एक ओवरऑल दे दिया गया था कि कितनी पोजीशंस हैं। अब इसका डाइवर्सिफिकेशन कौन-कौन से एरियाज़ में है ये अभी आपको नीचे देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पे देखते हैं कि जो टीए की पोजीशन है, यहाँ पे ऊपर देखिए ये टीए है, Technical Assistant की जो पोजीशन है, इसको यहाँ पे डाइवर्सिफाई किया गया है अलग-अलग लेवल पे। आपने देखा सात पोजीशंस थी, अब सातों का क्या-क्या एरिया है वो दिखाया जा रहा है। अब अगर हम देखें तो इंजीनियरिंग फील्ड की जो टीए की पोजीशन आई हुई है, यहाँ पे आपको सिविल इंजीनियरिंग में डिप्लोमा होना चाहिए at with at least three years of full time duration with minimum sixty percent marks और दो साल का रिलेवेंट फील्ड में एक्सपीरियंस होना चाहिए। अट्ठाईस साल का अपर एज लिमिट है यहाँ पे और पे लेवल सिक्स जैसा कि मैंने पहले ही कहा था वो फॉलो हो रहा है। तो यहाँ पे सिविल इंजीनियरिंग की पोजीशन है, ठीक है। अब इसके बाद आते हैं अगर एग्रीकल्चर की पोजीशन है, ये सेकंड नंबर की टीए की ही पोजीशन है, यहाँ पर भी सेम पे लेवल है सिक्स और यहाँ पे टोटल मिला करके जो पोजीशंस हैं वो टू हैं। यहाँ पे ऊपर एक पोजीशन थी, यहाँ पे दो पोजीशन है। और यहाँ पे जो अपर एज लिमिट है, upper age limit not exceeding above thirty one years for OBC, क्योंकि ये पोजीशन ओबीसी की है इसीलिए यहाँ पे एज का रिलैक्सेशन दिया जा रहा है। अब अगर मैं आपसे कहूँ कि यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, तो बीएससी एजी और equivalent with minimum sixty percent marks and one year full time professional qualification in relevant area और फील्ड। अब यहाँ पे देख सकते हैं बीएससी एजी और equivalent with minimum sixty percent marks and one year experience in relevant discipline. तो यहाँ पे एक साल का एक्सपीरियंस मांग रहे हैं बीएससी एजी के बाद आपके पास होना चाहिए। इन दोनों में से कोई भी अगर क्वालिफिकेशन है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट पोजीशन जो है वो टीए की ही है, हर्बेरियम की फील्ड में एक पोजीशन है, सिक्स्थ पे लेवल फॉलो होगा और ट्वेंटी, क्योंकि ये ईडब्ल्यूएस की पोजीशन है तो इसीलिए यहाँ पर जो अपर एज लिमिट है वो ट्वेंटी एट ईयर्स ही फॉलो होगी। तो बीएससी इन बॉटनी यहाँ पर भी है और सेम देखिए जैसा ऊपर में जो जैसे एग्रीकल्चर की फील्ड में लिखा हुआ था आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, सेम वे में यहाँ पे बॉटनी के लिए दिया हुआ है। तो आप इसको चेकआउट कर सकते हैं अगर आप बॉटनी में इंटरेस्टेड हैं या आपकी पढ़ाई इस फील्ड में हुई है तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट देखिए, बॉटनिकल गार्डन के रिस्पेक्ट में आई हुई है फील्ड और ये अगेन एक पोजीशन है और ये एसटी कैटेगरी के लिए है। तो अपर एज लिमिट यहाँ पे थर्टी थ्री ईयर्स की गई है क्योंकि रिलैक्सेशन होता है। छः साल छः अपर जो इसका पे बैंड है वो सिक्स लेवल फॉलो हो रहा है। यहाँ पे या तो आपके पास बीएससी इन बॉटनी हो, बीएससी इन एग्रीकल्चर हो, बीएससी इन हॉर्टिकल्चर हो, फ्लोरिकल्चर हो, लैंडस्केपिंग हो, सिक्सटी परसेंट मार्क्स होने चाहिए with minimum with and one year full time professional qualification, या आपके पास एक साल का experience, one year experience in relevant discipline from a recognised institute होना चाहिए। नेक्स्ट देखिए, यहाँ पर भी टीए की ही पोजीशन है और फाइटोकेमिस्ट्री सेंट्रल इंस्ट्रूमेंटेशन फैसिलिटी के अंडर आ रही है और ये अनरिजर्व कैटेगरी के लिए पोजीशन है एक और एक एससी कैटेगरी के लिए पोजीशन है। दोनों दो पोजीशंस टोटल आई हुई यहाँ पे देखिए, टू पोजीशंस, दो पोजीशन है और यहाँ पे एक पोजीशन जो है वो एससी के लिए, दूसरी पोजीशन अनरिजर्व कैटेगरी के लिए आई हुई है। अगर हम जनरल कैंडिडेट की बात करें तो 28 साल और अगर रिजर्व कैंडिडेट की बात करें तो 33 साल अपर एज लिमिट है। यहाँ पे केमिस्ट्री की पोजीशन है, बीएससी इन केमिस्ट्री होना चाहिए, plus one year full time professional qualification होना चाहिए। यहाँ पे बीएससी इन केमिस्ट्री या फिर एक साल का आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए। तो दोनों में और लगाया हुआ है, दोनों में से कुछ भी होगा तो आप अप्लाई कर सकते हैं। तो टोटल मिला करके यहाँ पे देखिए टू टू सीट्स हैं, दो यहाँ पे हो गई, यहाँ पे एक तीन हो गया, यहाँ पे एक चार हो गया, यहाँ पे छः हो गया टोटल मिला करके, और ये हो गया एक सात। तो टोटल सेवन पोजीशंस आई हुई हैं आपकी टीए की, Technical Assistant की। अब आ जाते हैं नीचे हम लोग Technician की पोजीशंस के बारे में, तो डिटेल्स देखते चलते हैं। अगर हम Technician की यहाँ पे बात करें तो Technician का जो कोड है टी करके दिया हुआ है, इससे पहले Technical Assistant में टीए दिया हुआ था। तो यहाँ पे जो पहली पोजीशन है mechanic diesel, mechanic tractor, mechanic agric machinery की पोजीशन है। यहाँ पे टोटल मिलाकर के टू पोस्ट हैं, एक अनरिजर्व्ड की और एक एससी की। 28 ईयर्स अनरिजर्व्ड के लिए, 33 ईयर्स एससी कैंडिडेट्स के लिए एज लिमिट है। यहाँ पे आपके एसेंशियल क्वालिफिकेशन क्या है, एसएससी टेंथ स्टैंडर्ड, एसएससी और equivalent with science subjects with minimum 55% marks and ITI certificate. इसके अलावा यहाँ पे और में दिया हुआ है, आप इसको चेकआउट कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं, देख लीजिएगा। अगर आप इसमें से किसी में भी फॉल करते हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे देख सकते हैं टी की मतलब Technician की पोजीशन है फ्लोरिकल्चर में, landscaping agriculture assistant, horticulture assistant, soil testing and crop technical technician sorry और गार्डनर। यहाँ पर भी टोटल मिला करके दो सीट्स हैं और ये अन ये अनारक्षित के लिए मतलब अनरिजर्व कैंडिडेट के लिए दो सीट हैं और एससी कैंडिडेट्स के लिए दो सीटें हैं। टोटल मिलाकर के कितनी सीट्स हो गई, फोर सीट्स।
और 28 इयर्स 33 इयर्स वाला क्राइटेरिया फॉलो होगा। अनरिजर्व के लिए 28 और एससी कैंडिडेट के लिए 33 इयर्स फॉलो होगा। यहाँ पे डिटेल्स दी हुई हैं, एसएससी की ज़रूरत है टेंथ स्टैंडर्ड की, इसके अलावा आईटीआई की ज़रूरत पड़ती है, वो आप देख सकते हैं, इसको चेकआउट कर लीजिएगा कि आपका इसमें फॉल करते हैं कि नहीं करते। नेक्स्ट देखिए, ये फोटोग्राफर, डिजिटल फोटोग्राफर की पोजीशन है Technician की। टोटल यहाँ पे जो पोजीशंस हैं वो आपकी एक पोजीशन है और ओबीसी की पोजीशन है, 31 इयर्स अपर एज लिमिट है और यहाँ पे डिटेल्स दिए हुए हैं। फिर से देखिए यहाँ पे अगेन Technician की पोजीशन है, chemical lab assistant, quality assurance assistant, fruit and vegetable processor. यहाँ पे देखिए टू पोजीशंस यहाँ पे अनाउंस हैं, एक अनरिजर्व कैंडिडेट के लिए है और एक ओबीसी कैंडिडेट के लिए है, तो 28 और 31 ईयर्स हो गया। बाकी ये वही एसएससी ही चाहिए होता है, आप इसको चेकआउट कर सकते हैं। नेक्स्ट देखिए ड्राफ्ट्समैन यानी कि सिविल की पोजीशन आई हुई है। टोटल मिलाकर के एक पोजीशन है और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए ये पोजीशन आई हुई है। 28 इयर्स अपर एज लिमिट है और यहाँ पे सेम टाइप की जो क्राइटेरिया है वो दिया हुआ है। नेक्स्ट Technician की इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक, मैकेनिक एग्रिक और मशीनरी, और एक पोजीशन ओबीसी के लिए आई हुई है, 31 इयर्स अपर एज लिमिट है, यहाँ पे क्राइटेरिया दिया है। और नेक्स्ट हो गया हाउस कीपिंग के लिए, और एक पोजीशन आई हुई है ओबीसी की, 31 इयर्स अपर एज लिमिट है, यहाँ पे दिया हुआ है डिटेल्स। नेक्स्ट हो गया computer operator and program assistant, और यहाँ पे जो पे लेवल फॉलो हो रहा है वो सेकंड है। देखिए Technician में जितनी भी पोजीशंस आई हुई हैं सभी में पे लेवल जो है वो टू फॉलो हो रहा है, और एक पोजीशन यहाँ पे अनाउंसड है ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए। यहाँ पर भी S C, S S C, tenth standard, S S C और इक्विवेलेंट इन साइंस सब्जेक्ट जैसा पीछे था, और इसके अलावा I T I आपकी सर्टिफिकेट आपको चाहिए होगा। Technician की सभी पोजीशंस में आप देख सकते हैं कि एज लिमिट जो है वो डिपेंड कर रही है। अगेन जैसे जो पोजीशन जिस कैटेगरी की पोजीशन के लिए अनाउंस हुई है वहाँ पे उसके हिसाब से एज लिमिट वेरी कर रही है। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए है तो 28 इयर्स अपर एज लिमिट है। तो ये सारी डिटेल्स हो गई। अब देखिए सिलेक्शन प्रोसीजर Technical Assistant की पोजीशंस के लिए, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं T A zero one zero two two zero two four से लेकर के zero five zero two two zero two four, तो ज़ीरो वन ज़ीरो है और इसे ज़ीरो फाइव ज़ीरो है। आप देख सकते हैं यहाँ पे अगर हम लोग यहाँ से जाएँ तो ज़ीरो फाइव ज़ीरो ये है, देख रहे हैं, और यहाँ से ज़ीरो वन ज़ीरो से चालू हुआ है, ये देखिए। तो जितनी भी पोजीशन यहाँ पे अनाउंस हैं, जितने भी कैटेगरी में एक दो तीन चार और ये पांच कैटेगरीज में अनाउंसड है, तो इन पांचों कैटेगरीज में सिलेक्शन किस तरीके से होगा ये दिया हुआ है। तो आप ज़रूर पोस्ट कोड पहले मिला लीजिए, उसके बाद अंदाज़ा लगाइएगा कि आपका जो सिलेक्शन प्रोसीजर है वो किस तरीके से होगा। तो Technical Assistant की पोजीशंस में कैंडिडेट्स को शॉर्टलिस्ट किया जाएगा स्क्रीनिंग कमेटी के द्वारा।
और उसके बाद उनका ट्रेड टेस्ट लिया जाएगा। जो लोग ट्रेड टेस्ट में क्वालिफाई हो जाएंगे उनको कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के लिए बुलाया जाएगा। फाइनल मेरिट लिस्ट जो हैगी वो प्रिपेयर की जाएगी on the performance of the candidate in the competitive examination. Trade test सिर्फ क्वालिफाइंग होगा और जो आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट होगी वो आपके कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में मार्क्स के बेसिस पे डिफाइन की जाएगी। तो ये अगर हम देखें तो किस तरीके से Technical Assistant का जो पेपर होगा, जो एग्जामिनेशन होगा, ट्रेड टेस्ट के बारे में तो नहीं है लेकिन एग्ज़ाम किस तरीके से होगा। तीन पेपर यहाँ पे होंगे, पेपर वन, पेपर टू और पेपर थ्री। पेपर टू और पेपर थ्री तभी इवेल्युएट किए जाएंगे जब आपने minimum threshold marks paper one में लेकर के आप आए होंगे तभी। फाइनल मेरिट लिस्ट जो होगी वो प्रिपेयर की जाएगी on the basis of the marks obtained by the candidates in paper two and paper three. जो फाइनल मेरिट लिस्ट होगी वो पेपर टू और पेपर थ्री से डिफाइन होगी, लेकिन पेपर वन क्वालिफाइंग होगा। पेपर वन में अगर आपने क्वालिफाई किया तभी आपका पेपर टू और पेपर थ्री चेक किया जाएगा। एग्जामिनेशन किस तरीके का होगा, ओ एम आर बेस्ड होगा। इसके अलावा क्वेश्चंस जो हैं वो इंग्लिश और हिंदी दोनों में ही सेट किए जाएंगे। जो भी इंग्लिश लैंग्वेज के क्वेश्चंस होंगे उनको छोड़ करके। स्टैंडर्ड ऑफ द एग्जामिनेशन जो होगा वो डिप्लोमा या ग्रेजुएशन का बेसिस होगा और यहाँ पे 200 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और तीन घंटे का समय लिया जाएगा। इसके बाद आते हैं कि जो टाइम अलॉटेड दिया गया है वो पेपर वन के लिए एक घंटे का समय है, वन आवर का टाइम है। यहाँ पे पेपर वन में मेंटल एबिलिटी को टेस्ट किया जाएगा, फिफ्टी क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। सभी सही क्वेश्चंस के लिए आपको दो मार्क्स दिए जाएंगे और कोई भी नेगेटिव मार्किंग यहाँ पे नहीं की जा रही है। इसके अलावा अगर हम देखें तो मेंटल एबिलिटी के टेस्ट में क्या-क्या चीज़ें आएगी, general intelligence, quantitative aptitude, reasoning, problem solving, situation judgement etcetera. अब देखते हैं पेपर नंबर टू में जो टाइम अलॉटेड है वो सिर्फ थर्टी मिनट्स का टाइम है। यहाँ पे जनरल अवेयरनेस के पच्चीस क्वेश्चंस होंगे और मैक्सिमम मार्क्स जो हैं वो सेवेंटी फाइव हैं। यहाँ पे हर क्वेश्चन के लिए, हर सही क्वेश्चन के लिए आपको तीन नंबर दिए जाएंगे। यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग भी है, वन नेगेटिव मार्क आपका डिडक्ट कर लिया जाएगा अगर आपने गलती की तो। उसके बाद पेपर टू में पच्चीस क्वेश्चन जो हैं वो इंग्लिश लैंग्वेज के भी पूछे जाएंगे, इसका भी मार्क्स सेवेंटी फाइव है और वन नेगेटिव मार्क दिया जाएगा। पेपर नंबर थ्री में टोटल टाइम अलॉटेड नाइन्टी मिनट्स है और यहाँ पे कंसर्न सब्जेक्ट से क्वेश्चंस आएंगे, जैसे कि अगर आप बॉटनी से हैं या एग्रीकल्चर से हैं उस तरीके के क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं। टोटल मिलाकर के हंड्रेड क्वेश्चंस पूछे जाएंगे जिसमें मार्क्स जो हैं वो थ्री हंड्रेड हैं और वन नेगेटिव मार्क यहाँ पर भी दिया जाएगा। अब देखते हैं कि सपोर्ट स्टाफ यानी कि Technician वन की जो पोजीशन है उसमें किस तरीके से सिलेक्शन यहाँ पे होगा। तो यहाँ पे पोस्ट कोड आप मिला लीजिएगा, जैसे कि मैंने आपको अभी पीछे बताया है कि किस तरीके से आप पोस्ट कोड को चेक कर सकते हैं। अब यहाँ पे जो भी कैंडिडेट्स अप्लाई करेंगे उनको स्क्रीनिंग कमेटी द्वारा स्क्रीन किया जाएगा और ट्रेड टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। जो लोग ट्रेड टेस्ट में क्वालिफाई कर जाएंगे उनका भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन होगा। Final merit list written examination के बेसिस पे बनाई जाएगी। यहाँ पर भी आपके तीन पेपर लिए जाएंगे और पेपर टू और पेपर थ्री को तभी इवैल्यूएट किया जाएगा जब आपने थ्रेशोल्ड मार्क्स को पेपर वन में क्रॉस किया होगा। अब अगर हम मोड ऑफ एग्जामिनेशन के बारे में बात करें तो O M R based examination होगा। इंग्लिश और हिंदी दोनों में क्वेश्चन सेट किए जाएंगे। बस जो इंग्लिश लैंग्वेज में होंगे, इंग्लिश लैंग्वेज के क्वेश्चंस होंगे, उनको ही इंग्लिश लैंग्वेज में रखा जाएगा। स्टैंडर्ड ऑफ एग्जामिनेशन जो होगा वो टेंथ प्लस I T I या ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का होगा। डेढ़ सौ कुल मिलाकर के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और टाइम मिलेगा आपको दो घंटे तीस मिनट का। पेपर वन में टाइम अलॉटेड जो है वो एक घंटे का है और मेंटल एबिलिटी के यहाँ पे पचास क्वेश्चन आएंगे और हर सही क्वेश्चन पे आपको दो नंबर दिए जाएंगे और यहाँ पे कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है पेपर वन में। यहाँ पे क्या क्या चीज़ें पूछी जाएंगी, जैसे कि मेंटल एबिलिटी का पीछे वाला जो मैंने आपको बताया था, जो Technical Assistant की पोजीशन पे था, वैसे ही फॉलो हो रहा है। पेपर टू यहाँ पे तीस मिनट का होगा, सेम वैसे ही जनरल अवेयरनेस पूछा जाएगा, पच्चीस क्वेश्चंस होंगे, सेवेंटी फाइव मार्क्स यहाँ पे और तीन नंबर जो है वो एवरी करेक्ट आंसर के लिए दिया जाएगा और one negative mark for every wrong answer. Next हो गया इंग्लिश लैंग्वेज का, यहाँ पे जनरल अवेयरनेस हो गया, दूसरा इंग्लिश लैंग्वेज हो गया, सेम वैसे ही जैसे Technical Assistant में था। पच्चीस क्वेश्चन यहाँ पे हो गए, सेवेंटी फाइव मार्क्स यहाँ पे हो गया, एक नेगेटिव मार्क दिया जाएगा अगर गलत हो गया तो। पेपर नंबर थ्री पे आते हैं तो पेपर नंबर थ्री आपके कंसर्न सब्जेक्ट से रिलेटेड होगा। पचास क्वेश्चन यहाँ पे पूछे जाएंगे और डेढ़ सौ मार्क्स का पेपर होगा ये, और एक नेगेटिव मार्क दिया जाएगा, सही करने पे तीन पॉजिटिव मार्क्स और गलत करने पे एक नेगेटिव हो जाएगा। अब इसके बाद देखते हैं कि ये सेंट्रल गवर्नमेंट की सर्विस है तो इसके क्या-क्या फ़ायदे हैं यहाँ पे बताया गया है। बहुत सारे अलाउंसेज मिलते ही हैं, एच आर ए वगैरह मिलता है, डियरनेस अलाउंसेज मिलते हैं, ट्रांसपोर्ट अलाउंसेज मिलते हैं, तो ये सारी की सारी चीज़ें जो हैं वो तो ऑफकोर्स मिलती ही मिलती हैं। तो ये कुछ एडिशनल फीचर्स यहाँ पे दिए हुए हैं। अदर कंडीशंस में क्या-क्या कंडीशंस होनी चाहिए, आप सिटीज़न ऑफ इंडिया होने चाहिए। इसके अलावा आप all applicants must fulfil the essential qualifications, ये आपकी जिम्मेदारी है कि आप एसेंशियल क्वालिफिकेशंस अपने देखें। Duly constituted screening committee will adopt its own criteria for shortlisting candidates. तो कैंडिडेट्स को किस तरीके से शॉर्टलिस्ट किया जा रहा है वो सिलेक्शन कमेटी का एरिया है। इसके अलावा आपके प्रिस्क्राइब्ड क्वालिफिकेशंस जो हैं वो U G C A I C T E से रिकॉग्नाइज्ड इंस्टीट्यूट से ही होने चाहिए। तो बाकी तो इसमें और कुछ भी ऐसा नहीं है कि जो आप नहीं समझ सकते या इम्पोर्टेंट है, ठीक है। हम्म। तो ये नॉर्मल चीज़ें हैं जैसे हर एग्जामिनेशन में दिया जाता है, उस, उसी चीज़ को दिया गया है ये, आप इसको चेकआउट कर सकते हैं अपने लेवल पे भी। एज लिमिट रिलैक्सेशन मैंने आपको बताया ही दिया है कि ओबीसी और एससी एसटी कैंडिडेट्स को एज का रिलैक्सेशन दिया जाता है। अपर लिमिट पाँच साल से बढ़ा दी जाती है एससी एसटी कैंडिडेट्स के लिए और तीन साल से बढ़ा दी जाती है ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए। इसके अलावा अगर हम देखें तो बाकी सारी चीज़ें नॉर्मल ही हैं। अब यहाँ पे अप्लाई किस तरीके से करना है ये देख लीजिए। अप्लाई सिर्फ और सिर्फ आपको अपनी एलिजिबिलिटी देख लीजिए और उसके बाद ऑनलाइन अप्लाई करना है। ऑनलाइन अप्लाई करने का तरीका यहाँ पे मैंने अभी आपको दिखाया भी था पीछे जहाँ से हम लोगों ने अपनी बातचीत शुरू की थी। तो technical officer and technician one N B R I की वेबसाइट पे इसका पूरा पोर्टल दिया हुआ है, उस पर आपको अप्लाई करना है। और इसके बाद सबसे पहले आपको पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन करना है, उसके बाद अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है, सबमिट करना है, फ़ी पेमेंट करना है और उसके बाद अपना एप्लीकेशन फॉर्म को डाउनलोड कर लेना है। ये सारी की सारी डिटेल्स दी हुई हैं। और यहाँ पे जो एप्लीकेशन की जो फ़ीस है वो सौ रुपये है। इस फ़ीस का ध्यान रखिएगा, अगर फ़ीस नहीं पे की आपने तो आपका जो सिलेक्शन है वो नहीं कंसिडर किया जाएगा। एक बात और, कोई भी फ़ीस पेबल नहीं है S C S T, physically disabled, women और CSIR एम्प्लॉयज़ या एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट्स को कोई फ़ीस पे नहीं करनी है, ये बात ध्यान दीजिएगा। अब आपकी जो जो भी डॉक्यूमेंट्स आप सबमिट करने हैं, चाहे सिग्नेचर हो चाहे फोटोग्राफ हो, उसका मैक्सिमम साइज़ फिफ्टी के बी होना चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। आपके ओरिजिनल रेलिवेंट सर्टिफिकेट्स का जो साइज जो साइज़ होना चाहिए पीडीएफ में वन एम बी होना चाहिए था। तो ये सारी डिटेल्स हो गई। यस, अच्छा, बहुत सारे स्टूडेंट्स पूछते हैं क्या हम एक से ज़्यादा सीट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, तो उसके लिए जवाब यहाँ पे दिया हुआ है। In case an applicant wants to apply for more than one post code, he she shall require to fill the form separately for each post code along with supporting documents and application fee if applicable. Only single application will be entertained from each candidate for each post code. एक पोस्ट कोड के लिए एक ही एप्लीकेशन फॉर्म कंसिडर किया जाएगा। अगर आप अलग-अलग पोजीशंस के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको मल्टीपल फॉर्म्स भरने पड़ेंगे, ठीक है। ओके, तो ये हो गया, ठीक है। तो इतनी चीज़ें जो इंपॉर्टेंट थी वो मैंने आपको बता दी। हालांकि इसका पीडीएफ जो है वो हमने Telegram Group के ऊपर पोस्ट कर दूंगा, Telegram Group भी ज़रूर चेक कर लीजिएगा, उस पर ये डाउनलोड करके एक बार अपने आप लेवल पे पढ़ सकते हैं। अब वापस चलते हैं और इसकी वेबसाइट पे आते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं, सबसे पहले यहाँ पे क्लिक करके रजिस्टर करिए ऑनलाइन को और उसके बाद एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करना शुरू कर दीजिए। उसके बाद फिल करने के बाद फ़ीस पे करिए और सबमिट कर दीजिए। यही पूरा का पूरा प्रोसेस है, ठीक है। तो उम्मीद है कि ये सारी की सारी डिटेल्स आपके लिए यूज़फुल रही होंगी और अगर आप एलिजिबल होंगे तो यहाँ पे ज़रूर अप्लाई करेंगे। वीडियो पसंद आया हो तो इसे ज़रूर लाइक करिएगा, चैनल को subscribe करना ना भूलिएगा, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करिएगा। Thank you so much, have a good day.